पूरे महाराश में सामान जाती के मुखपत्र भोई धीवर और भोई गौरफ के नियमित प्रकाशन के तीन वर्ष पूरे होने के अफसर पर तिलक पत्र का भवन पंशील चौक सीता बर्डी में त्रती वर्षकाट समहारो भव्वे तरीके से आयूजित किया गया चंत्रलाल मेश्राम की अधिशिता में यवतमाल के उपकलेक्टर डॉक्टर स्नेहर कनीचे जानिमाने लेखक और कवी प्रोफेसर ज्यानेशव वाकुरकर जिला सूचन अधिकाली नागपूर प्रवीन टाके प्रियोदर्शनी कॉलेच ओफ इंजिनियरिंग नागपूर की प्राचारे डॉक्टर श्रीक्रिशन ढाले प्रधान अधियापक अर्थिशाष्ट के प्रोफेसर डॉक्टर वर्शा गंगने नवदेवे वासुदेव राव सुर्जू से अम्रावती सदाशिवराय वलात्रे भंडारा प्रधान संपादक चंदरकांत लोनारे सै संपाद प्रकाश डायरे मुख्यतिती थे भोई गौरव पत्रिका की तीसरी वर्शगार के अफसर पर भोई धीवर और इसी तरह की जातियों के मुख पत्र भोई गौरव और समाज रतन पुरुसकारों से सम्मानित किया गया भोई गौरव और समाज रतन सम्मान दिया गया उध्य व्यवसाय सहेकारिता मत्स्य पालन राजनीती सामाजिक कारी पत्रकारिता पक्षी हितेशी शिक्षा नुसंधान जैसे विभिन शित्रों में उनलेखनी कारी करने वाले समूदाय के सदस्यों के लिए इस अफसर पर प्रकाश पचारे की नेतरत में पवनी मत्सय उत्पादक स सहेकारित समीती के अध्यक्ष भोई गौरव और भोई समाज रत्न पुरुसका भोई गौरव पत्रका के वर्ष्ट कार्ट के अफसर पर उत्परश्ट मत्सय उत्पादन के लिए प्रदान किये गए पवनी से बीसीन न्यूस के लिए राजेश यल सटीवार की रिपोर्ट झाल